नमस्कार, मैं हूं अभिनय आकाश और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prabhasakshi का स्पेशल शो Matrubhoomi. ओजीमेंडियस की एक मूर्ति रेगिस्तान में पड़ी है। मूर्ति का सिर टूटकर रेत में धंसा है। बगल में लिखा है, मेरा नाम ओजीमेंडियस है, मैं राजाओं का राजा हूं, मैंने जो काम किए हैं, हे शक्तिमान लोगों देखो और मायूसी में जियो। पर्सी बिल शेली नाम के एक अंग्रेजी लेखक हुए जिसने ओजीमेंडियस नाम की कविता के जरिए इसे बताया है। दुनिया को मुट्ठी में समझने वाले ऐसे जितने भी शासक हुए, इतिहास में उन सब का अंजाम यही हुआ है। उनके महलों पर वक्त की रेत जमी और साम्राज्य धूल में उड़ गए। आज आपको ऐसे ही एक कहानी सुनाएंगे जिसके खजाने में मानिक, मुक्ता, नीलम, पुखराज के टोकरे थे, जैसे कि कोयले के टोकरे हों। हैदराबाद का ऐसा रजवाड़ा जिसका निजाम एक मुसलमान था, परंतु राज्य में बहुमत हिंदुओं की थी। निजाम हिंदुओं से नफरत करते थे। अपनी कविता में निजाम ने लिखा था कि मैं पासबाने दीन हूँ, कुफे का जल्लाद हूँ, अर्थात मैं इस्लाम का रक्षक हूँ और हिंदुओं का भक्षक हूँ। निजाम के अंतर्गत हैदराबाद में तेरह प्रतिशत ही मुसलमान थे, परंतु उच्च पदों पर अट्ठासी प्रतिशत मुसलमान थे। रजाकारों का आतंक। एक ऐसा नवाब जिसने ठीक आज़ादी के दिन ही कुछ ऐसा कर दिया जिसकी कल्पना हम आज भी नहीं कर सकते। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, जगह गुजरात में जूनागढ़। जूनागढ़ के नवाब ने जो किया उसकी सूचना दो दिन बाद अखबारों में छपी, जिसके बाद चारों तरफ हंगामा मच गया। खबर थी कि जूनागढ़ के नवाब ने अपनी रियासत को पाकिस्तान के साथ मिलाने का फैसला किया है। जूनागढ़ की सरकार ने सभी पहलुओं पर ध्यान से विचार के बाद पाकिस्तान में मिलने का फैसला किया, साथ ही पाकिस्तान से मिलने का ऐलान भी कर दिया। हैदराबाद राज्य के निजाम मीर उस्मान अली शाह का इरादा अपने राज्य को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में रखने का था और आज़ादी के बाद वो भारत या पाकिस्तान में शामिल नहीं हुए। निजाम के इस तथ्य का फायदा उठाया कि आज़ादी के तुरंत बाद भारत सरकार कश्मीर युद्ध में व्यस्त हो गई और सारा ध्यान संसाधन जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तानी खतरे से निपटने पर केंद्रित हो गया। निजाम ने नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के साथ एक स्ट्रेटजिकल समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसका अनिवार्य रूप से मतलब यह था कि विवाद का समाधान मिलने तक भारतीय प्रभुत्व और हैदराबाद राज्य के बीच यथास्थिति बनी रखी जाएगी। समझौते पर एक वर्ष की अवधि के बाद के लिए हस्ताक्षर किए गए थे, जिसके दौरान भारत सरकार हैदराबाद पर किसी भी अधिकार का प्रयोग नहीं करेगी और समझौते पर हस्ताक्षर करने के समय प्रचलित सभी शर्तें जारी रहेंगी। भैरपल्ली नरसंहार।
एक बार में दो पक्षियों को मारना एक लोकप्रिय मुहावरा है, लेकिन 1948 में निजाम शासकों की निजी सेना क्रूर रजाकारों ने दशकों पहले भैरवपल्ली गांव में इसे एक क्रूर खेल के लिए अनुकूलित कर लिया। उन्होंने लोगों को एक के पीछे एक खड़ा किया। पहले व्यक्ति की छाती में गोली दागी, जिससे वह सुनिश्चित हो गया कि वह दूसरे की छाती में भी लगे। उन्होंने ग्रामीणों को एक पंक्ति में तीन, दस और यहाँ तक कि बीस की संख्या में खड़ा किया और सामने खड़े व्यक्ति के सीने में करीब से गोली मार दी। जो एक या दो व्यक्ति बच गए वे अपनी मृत्यु तक उन चोटों के साथ जीवित रहे। नवासी वर्षीय चल्ली चंद्र रेड्डी बताते हैं कि 27 अगस्त 1948 को भैरपल्ली में रजाकारों द्वारा फैलाए गए आतंक के गवाह हैं। निजाम की निजी सेना 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के तुरंत बाद निजाम प्रभुत्व के भारतीय संघ में विलय की मांग कर रहे लोगों के विद्रोह को दबाने की कोशिश कर रही थी। उन्होंने तेलंगाना में मार्च किया और ग्रामीणों को लूटा। रजाकारों के एक वर्ग ने भैरपल्ली में प्रवेश करने की कोशिश की। जून 1948 से उन्होंने तीन प्रयास किए। ग्रामीणों ने गोफन और अन्य पारंपरिक हथियारों का उपयोग करके विरोध किया और उन्हें खदेड़ दिया। हालांकि अगस्त में निजाम सरकार की पुलिस ने रजाकारों को गांव में प्रवेश पाने में मदद की। उन्होंने सबसे पहले मिट्टी के किले से गांव की रखवाली करने वालों को नीचे उतारा, उन सभी को गोली मार दी। रात्रि जागरण के बाद जब वो सुबह नीचे आए और पता चला जो लोग कार्यभार लेने आए थे वे सभी मारे गए और इस तरह से उस दिन ये शख्स मरने से बाल बाल बच गए। रजाकारों ने उस दिन भैरवपल्ली में छियानवे लोगों की हत्या की थी। उन्होंने महिलाओं के साथ बलात्कार किया, उन्हें नग्न कर घुमाया, उनसे सोने के आभूषण छीन लिए। जैसे ही जानवरों ने पीछा किया, ग्रामीण इधर उधर भागने लगे। कुछ लोग तो खुले कुएं में कूदकर मर गए। अपने निजाम को मेरा सलाम कहना। दिल्ली के औरंगजेब रोड पर नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस की सर्द दोपहरी में सरदार पटेल से रिजवी ने कहा कि हैदराबाद में हजारों सालों से आसफ जई झंडा बुलंद है और दुनिया की कोई ताकत उसे नीचे नहीं उतार सकती। सरदार पटेल को चुनौती देने वाले शख्स के सिर पर निजाम मीर उस्मानी का हाथ था। हैदराबाद द ग्रेट ब्रिटेन जितनी एक बड़ी रियासत थी, इसमें आज के आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कई जिले शामिल थे। इस रियासत पर हुकूमत करने वाले निजाम दुनिया के सबसे अमीर शख्सों में से थे और nizam hyderabad को आज़ाद मुल्क बनाना चाहते थे का ऐलान 12 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ही कर दिया गया था। इस रियासत को मिलाए बगैर संयुक्त भारत महज एक कल्पना होती, एक सपना होता। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हैदराबाद उन रियासतों में से एक था जिनका भारत में शामिल होना तो दूर, वो इस बारे में बातचीत को भी नहीं तैयार थे। निजाम के खास रिजवी दिल्ली में सरदार पटेल को तल्ख तेवर दिखा रहे थे और सरदार साहब सौम्यता के साथ उनकी बात सुन रहे थे। अब बारी थी सरदार साहब के बोलने की और उन्होंने अपने अंदाज में यह बता दिया कि हैदराबाद हमेशा हिंदुस्तान की रियासत रहा है और जब अंग्रेज हिंदुस्तान छोड़कर चले गए वैसे ही हैदराबाद को अपना निजाम आवाम के हाथ में दे देना होगा। इसी में आपकी और आपके निजाम की भलाई है। कासिम रिजवी के सरदार पटेल से यह पहली और आखिरी मुलाकात थी। जब कासिम निकलने लगे तो सरदार पटेल ने उनसे कहा, अपने निजाम को मेरा सलाम कहना, और फिर जो हुआ वो इतिहास है।
तेरह सितंबर 1948 को operation polo शुरू किया गया। दक्कन में स्थित हैदराबाद सबसे अधिक आबादी वाले सबसे अमीर राज्यों में से एक था। इसमें औरंगाबाद, जो कि अब महाराष्ट्र में है, और गुलबर्गा, जो कि अब कर्नाटक में है, सहित सत्रह जिले शामिल थे। भूमि से घिरे राज्य में बहुसंख्यक हिंदू आबादी थी और राज्य प्रशासन लगभग पूरी तरह से मुस्लिम शासकों द्वारा चलाया जाता था। पाकिस्तान के साथ कोई साझा सीमा नहीं थी, लेकिन निजाम का उस देश के साथ भाईचारापूर्ण संबंध रखने का पूर्ण इरादा था। हैदराबाद में निजाम के प्रशासन ने भारत के साथ हस्ताक्षरित गतिरोध समझौते और उसके बाद की शांति का फायदा उठाते हुए रजाकार नामक अपने अनियमित बल की संख्या में वृद्धि की, जिसका नेतृत्व हैदराबाद राज्य बलों के प्रमुख अरब commander major general S A L Andrews ने किया। राज्य की मुख्य रूप से हिंदू आबादी पर रजाकारों की जातियां सीमा पर छापे के माध्यम से राज्य की सीमाओं पर उनकी जुझारूपन पाकिस्तान के लिए किए जा रहे प्रस्ताव और भारत के केंद्र में एक स्वतंत्र देश स्थापित करने का इरादा ऐसे कारण थे जिसकी वजह से भारत सरकार ने हैदराबाद के खिलाफ कार्रवाई करने और अलगाव के खतरे को दूर करने का फैसला किया। निजाम की सेना की स्थिति भारतीय सेना के सामने किस प्रकार थी? हैदराबाद राज्य बलों की संख्या पच्चीस हजार से थोड़ी कम थी और केवल एक हिस्सा ही अच्छी तरह से प्रशिक्षित था। एक अनुमान के अनुसार विरोध के लायक दो ब्रिगेड से अधिक नहीं थे। राज्य में रजाकारों की पर्याप्त संख्या थी, लेकिन ये कम प्रशिक्षित स्वयंसेवक किसी विशेष सैन्य विरोध की तुलना में अधिक उपद्रवी थे। हैदराबाद के प्रधानमंत्री मीर लाइक अली ने दावा किया था कि यदि भारतीय सेना राज्य के खिलाफ कार्रवाई करती है तो एक लाख सैनिकों की एक सेना चुनौती से निपटने के लिए तैयार है। अंत में ये खोखला दावा साबित हुआ और भारतीय सेना के प्रति हैदराबाद का विरोध आक्रमण के पहले दो दिनों के भीतर ही ढह गया। भारतीय सेना का नेतृत्व एक बख्तरबंद डिवीजन के general officer commanding major general Jayanto Nath Chaudhuri ने किया, जो बाद में सेनाध्यक्ष भी बने। जमीन पर operation polo कैसे चलाया गया? हैदराबाद राज्य बलों के खिलाफ प्राथमिक हमले का नेतृत्व पश्चिम से मेजर जनरल चौधरी के डिवीजन ने किया, जिसे राज्य के उत्तर, दक्षिण और पूर्व सहायक बलों की सहायता मिली। पश्चिम से बख्तरबंद डिवीजन के प्राथमिक हमले में एक हॉर्स स्क्वाड्रन से और नौ डोगरा शामिल थे। इस स्ट्राइक तत्व में एक स्मैश फोर्स भी शामिल थी, जिसमें तीन कैवेलरी, सत्रह हॉर्स और नौ डोगरा की एक कंपनी भी शामिल थी। सात इन्फेंट्री ब्रिगेड के नेतृत्व में एक किल फोर्स भी थी, जिसमें दो सिख, एक ग्रेनेडियर, चौदह राजपूत और चौदह हॉर्स का एक स्क्वाड्रन शामिल था। पश्चिमी बल का एक अन्य घटक वीर फोर्स था, जिसमें नौ इन्फेंट्री ब्रिगेड पंजाब और एक गोरखा राइफल शामिल थे। औरंगाबाद अक्ष से हैदराबाद में एक और हमला किया गया, जिसमें चार राजपुताना राइफल्स, तीन पाँच गोरखा राइफल्स, सत्रह सिख और तथर टैंक और बख्तरबंद कार स्क्वाड्रन शामिल थे। हैदराबाद में उत्तरी आक्रमण का नेतृत्व जबलपुर उपेक्षित द्वारा किया गया, जिसमें अठारह घुड़सवार, दो जोधपुर, सात दो पंजाब और तीन सिख और केंद्रीय बल की कंपनी थी। हैदराबाद में पूर्वी आक्रमण का नेतृत्व दो पाँच गोरखा राइफल्स, छह जाट, छह कुमाऊं, नौ दो पंजाब, तीन सिख लाइट इन्फेंट्री और सत्रह हॉर्स के एक स्क्वाड्रन ने किया। विजयवाड़ा से दक्षिण बल में पाँच पाँच गोरखा राइफल्स और मैसूर लाइन्स और एक मैसूर इन्फेंट्री शामिल थी।
हैदराबाद की सेना ने कब आत्मसमर्पण किया? हैदराबाद के निजाम ने 17 सितंबर को युद्ध विराम की घोषणा की और 18 सितंबर को मेजर जनरल चौधरी ने अपनी भारतीय सेना के साथ हैदराबाद शहर में प्रवेश किया और मेजर जनरल एल एड्रोस ने उनके सामने आत्मसमर्पण कर दिया। मेजर जनरल चौधरी को बाद में हैदराबाद का सैन्य गवर्नर नियुक्त किया गया। दो सिख के हवलदार बचितर सिंह को operation polo में उनकी भूमिका के लिए मरणोपरांत स्वतंत्र भारत के पहले अशोक चक्र से सम्मानित किया गया। तेरह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को नलदुर्ग की ओर आगे बढ़ते समय जिन्होंने अपने जीवन का बलिदान कर दिया, जो अब महाराष्ट्र में है, लेकिन इस समय हैदराबाद राज्य का हिस्सा था।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।